हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे rate of hydration of cement के बारे में। और जैसे हमने सीमेंट में वाटर मिलाया तो that is going to start the process of hydration. अब यहाँ पर क्या होगा कि एक कंपोनेंट जो है that is tricalcium aluminate C three A, ये बहुत फास्ट रिएक्ट करता है और जब फास्ट रिएक्ट करता है तो फ्लैश सेटिंग में रिएक्ट करेगा। अगर फ्लैश सेटिंग हो जाएगी सीमेंट में तो फर्दर जो ट्राइकैल्शियम सिलिकेट और डाइकैल्शियम सिलिकेट है उनका रिएक्शन को ये हैम्पर करेगा और उस केस में स्ट्रेंथ कंक्रीट को या सीमेंट को नहीं मिल पाएगी। तो ये इसको कंट्रोल करने के लिए हमने क्या क्या देखा है कि हम जिप्सम मिलाते हैं। जिप्सम इज कैल्शियम सल्फेट। अब जब हम इसको डालते हैं तो क्या होता है, इमीडिएटली ये कैल्शियम सल्फेट वाटर में के साथ रिएक्ट करता है और फिर कैल्शियम एल्यूमिनेट, एल्यूमिनेट के ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट के साथ में रिएक्ट करता है और एक ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट के आसपास एक मेम्ब्रेन रिएक्शन करके फॉर्म कर देता है, जो कि कुछ समय तक इस कैल्शियम, इसका कंपोनेंट होता है, कंपाउंड होता है कैल्शियम सल्फो, सल्फो एल्यूमिनेट, इसको एक मेम्ब्रेन को फॉर्म कर देता है। तो क्या करते हैं, जितना ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट हमारे पास है उसके हिसाब से हम, अ, कैल्शियम सल्फेट को ऐड करते हैं उस पूरे मिक्सचर में, सीमेंट के मिक्सचर में जिप्सम को, ताकि कुछ पार्ट जो है वो रेडीली डायरेक्टली हाइड्रेट करे और कुछ जो है सी एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करे और उसके ऊपर मेम्ब्रेन बना ले। इस तरह से हम सी थ्री ए का जो रिएक्शन है उसको थोड़ा सा कंट्रोल कर लेते हैं। अब क्या होता है कि आफ्टर सम टाइम क्या होता है कि जब इस समय इसने रिएक्ट नहीं किया और फ्लैश सेटिंग को रोक दिया तो दूसरे कंपाउंड जो है वो रिएक्ट कर पाएंगे। अब ये जो मेम्ब्रेन है ये विथ टाइम जो है ब्रेकअप हो जाती है, क्योंकि जब जैसे नए नए दूसरे प्रोडक्ट्स बनते जा रहे हैं और उस पार्टिकल के आसपास एसिमुलेट होते जा रहे हैं, वो प्रेशर डालेंगे और उस लेयर को तोड़ देंगे। जब वो लेयर टूट जाएगी तो उस लेयर के, अ, टूटने से फिर क्या, फिर सी थ्री, अ, ए फिर से फ्री हो जाएगा और फिर अगेन वो फर्दर वाटर के साथ रिएक्ट करेगा। इस तरह से आपने उसका रिएक्शन टाइम को इंक्रीज कर दिया और फ्लैश सेटिंग को रिड्यूस कर दिया। अब जो हमारे पास, अ, सी थ्री एस है उसकी हार्डनिंग होनी है, प्रोसेस होनी है, तो अब जो है सी थ्री एस जो है अब ट्वेंटी एट डेज तक जो इनिशियल सेटिंग जो होनी है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा, वो रिएक्ट करेगा, सी एस एस जेल बनाएगा और जो सी टू एस है वो जब रिएक्ट करेगा तो वो आगे ट्वेंटी एट डेज के आगे की स्ट्रेंथ के लेटर स्ट्रेंथ के लिए वो रिस्पॉन्सिबल रहेगा। तो अगर हम एक फिगर देखें जिसमें हमें इन सभी चारों बॉक्स कंपोनेंट की स्ट्रेंथ के डेवलपमेंट के बारे में एज के साथ में अगर हम कर, देखना चाहें तो इस फिगर के थ्रू हम समझ सकते हैं कि यहाँ पर आप देखेंगे कि सी थ्री ए या सी सी ए एफ़ जो है, उनकी स्ट्रेंथ का का जो प्रपोर्शन है, उसमें जो स्ट्रेंथ जो देते हैं, वो देखेंगे बहुत लो है। टेन परसेंट से भी कम है फाइव फाइव सिक्स परसेंट के आसपास ले करता है। और जॉइंटली टेन परसेंट के आसपास शायद ले करे। तो आप देखोगे कि उनका रिएक्शन जो है वो वो ऑलमोस्ट पूरा हो जाता है और उसके बाद उसका स्ट्रेंथ कंट्रीब्यूशन उनका कम रहता है। लेकिन अगर आप देखेंगे सी थ्री एस का तो उसने डायरेक्टली ज़्यादा रिएक्ट किया वाटर के साथ में और इनिशियल हार्डनेस और सेटिंग किया और वही जो है it is responsible देखेंगे अर्ली स्ट्रेंथ जो मिल रही है ट्वेंटी डेज़ के पहले वो हमें मेजरली सी थ्री एस से मिल रही है। और सी टू एस जो है डाइकैल्शियम सिलिकेट जब वाटर से रिएक्ट करेगा तो लेटर एज में ट्वेंटी एट डेज़ के बाद उसकी स्ट्रेंथ गेन करना शुरू करेगा और at the end of a year लगभग एक साल के बाद दोनों का कॉन्ट्रीब्यूशन ऑलमोस्ट स्ट्रेंथ में इक्वल हो जाएगा। वहीं पर अगर हम देखें कि जो रेट ऑफ़ हीट इवॉल्व हो रही है इस पूरी प्रोसेस में, अगर हम उसको स्टडी करें तो हम देखेंगे कि ये कंपोनेंट जो है वो सबसे ज़्यादा हीट इवॉल्यूशन होता है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का that is 865 joules per gram अगर हम equal quantity of components box component लेते हैं और फिर उसमें हीट इवॉल्व चेक करें तो सबसे हाईएस्ट हीट रहती है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट में that is 865 joules पर पर ग्राम और वहीं पर C three S that is tri calcium silicate की 500 जूल्स पर ग्राम रहती है। उसके नेक्स्ट रहता है C A C four A F that is tetra calcium aluminoferrite इसका 420 जूल्स पर ग्राम रहता है। और सबसे लीस्ट रहता है डाई कैल्शियम सिलिकेट का that is 260 grams per joules per gram. तो आप देख रहे हो कि जैसे अगर आपने quantity of C two S cement में बढ़ा दिया तो आपको हीट ऑफ़ हाइड्रेशन पूरा कंबाइंड हीट ऑफ़ हाइड्रेशन जो है वो रिड्यूस हो जाएगा। तो इसको हम फिगर के थ्रू भी देख सकते हैं यहाँ पर, जिसमें दिया हुआ है कि हीट ऑफ़ हाइड्रेशन कितना कितना अमाउंट ऑफ़ फ्रैक्शन जो है जल्दी से हाइड्रेट होता है। और यहाँ पे हमें सिमिलर दिख रहा है कि सी टू एस का लो फ्रैक्शन इनिशियली हाइड्रेट होता है और लेटर एज पर हायर फ्रैक्शन होता है। सी थ्री एस का ऑलमोस्ट uh, काफ़ी जल्दी पूरा सेक्शन हो जाता है वेरिएशन बहुत कम होता है और ऐसे ही सी थ्री ए का भी वेरी करता है। अब अगर हम देखें कि रेट ऑफ़ हाइड्रेशन अगर हमें इंक्रीज करना है तो ये ध्यान रखना है कि जितनी फाइननेस होगी हमारी सीमेंट में उतना ही रेट ऑफ़ हाइड्रेशन बढ़ जाएगा, क्योंकि उतना ही सरफेस एरिया सीमेंट का बढ़ जाएगा फाइननेस के साथ में और हमें मिलेगा कि rate of right rate of hydration जो है इंक्रीज हो जाएगा। तो जैसे कि हमने पिछले फिगर में देखा कि सी फोर ए एफ़ जो है सबसे ज़्यादा रेट रहता है उसका, फिर सी थ्री ए का रहता है, फिर सी थ्री एस का रहता है और फिर सी टू एस का रहता है। तो ये रेट ऑफ़ हाइड्रेशन इस तरह से रहता है। तो इस पूरे प्रोसेस में आप देखिए, हमें ये समझ में आ गया कि सेटिंग ऑफ़ सीमेंट जो है वो क्या होती है कि जब फ्लूइड स्टेट से सॉलिड स्टेट में अगर जाता है, आपका जेल फॉर्मेशन के बाद जब हाई डेवलपमेंट होता है तो this is setting of cement कि वो अपना लिक्विडिटी को लूज कर रहा है, सॉलिड फॉर्म में जा रहा है। और हार्डनिंग क्या हो रहा है कि हार्डनिंग हो रहा है कि जब क्रिस्टल फॉर्मेशन हो गया, उसके बाद उसमें जब स्ट्रेंथ आ रही है तो दैट रिप्रेजेंट्स हार्डनिंग। और ये जो है थोड़ा सा ग्रेजुअल प्रोसेस होता है क्रिस्टलाइजेशन का, और इंटरनल मास जैसे जैसे सीमेंट के अंदर हम पहुँचते जाते हैं न्यूक्लियस की तरफ, तो ये प्रोसेस धीरे धीरे चलता रहता है और हार्डनेस धीरे धीरे आती रहती है। तो जैसे सेटिंग हो जाएगा तो उसके बाद हार्डनेस होगी, और स्ट्रेंथ डेवलपमेंट जो होगा वो टाइम डिपेंडेंट होता है, जेल फॉर्मेशन के ऊपर डिपेंड करता है और एक्सटेंट ऑफ क्रिस्टलाइजेशन पर डिपेंड करता है। तो होप यहाँ से हमें rate of hydration के बारे में एक अच्छा आ, मिला होगा, व्यू मिला होगा और हमें समझ में आएगा कि कौन सा जो है कंपोनेंट, वो कंपोनेंट ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता है और कौन सा लो हीट प्रोड्यूस करता है। Thank you.